नमस्कार, मैं हूं कुमार प्रबोध और आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार झारखंड। आज हम आपको ये बताने बैठे हैं कि बिहार के नौजवानों के साथ, बिहार के युवाओं के साथ बिहार की मौजूदा सरकार ने फिर से एक बड़ा धोखा कर दिया है। पिछले साढ़े पाँच महीनों से, लगभग साढ़े पाँच छः महीने हो गए जब बिहार में नई सरकार बनी थी, नीतीश कुमार और तेजस्वी प्रसाद यादव की सरकार बनी थी, और जिस बात की सबसे बड़ी चर्चा हो रही थी, सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही थी, वो गलत साबित हुई है। और ये हम नहीं कह रहे हैं, ये खुद नीतीश कुमार ने स्वीकार कर लिया है कि जो दावे किए जा रहे थे, जो उनका दावा था, वो सही नहीं था। बात हम कर रहे हैं 10 लाख नौकरी की। तो हम आपको आज ये बताने बैठे हैं कि नीतीश कुमार एक साल में 10 लाख नौकरी देने के अपने दावे से, अपने वादे से मुकर गए हैं। और ये हम नहीं कह रहे हैं, हम फिर से आपको रिपीट कर रहे हैं, नीतीश कुमार ने खुद स्वीकार कर लिया है कि एक साल में 10 लाख नौकरी नहीं देंगे। हम आपको बता दें कि सरकार जो मौजूदा है वो 9 अगस्त 2022 को बनी थी और उसके 6 दिन बाद 15 अगस्त को जब पटना के गांधी मैदान में स्वतंत्रता दिवस समारोह मनाया जा रहा था तो वहाँ पर मंच से नीतीश कुमार ने यह कहा था कि चूंकि अब हम तेजस्वी प्रसाद यादव के साथ आ गए हैं तो 10 लाख नौकरी देंगे, नौकरी नहीं देंगे 10 लाख, बल्कि 20 लाख रोजगार देंगे। और उसके बाद पूरे बिहार में ये घूम घूम कर बात कही गई कि तेजस्वी प्रसाद यादव की पहल पर नीतीश कुमार 10 लाख नौकरी देने को तैयार हो गए एक साल में। लेकिन साढ़े पाँच महीने बाद नीतीश कुमार एक साल में 10 लाख नौकरी देने के अपने वादे से, दावे से मुकर गए हैं, यू टर्न मार गए हैं। सियासी पलटी मारने की उनकी जो विधा है, उनका जो गुण है, उसमें देश में कोई उनकी बराबरी नहीं कर सकता, ये सर्वविदित है। लेकिन उनकी बात पर ही भरोसा नहीं करना चाहिए। उनके गांधी मैदान से स्वतंत्रता दिवस के मौके पर उनके ऐलान पर ही भरोसा नहीं करना चाहिए, ये नीतीश कुमार बता गए हैं। नीतीश कुमार का जो ताज़ा बयान है वो ये है कि एक साल में 10 लाख नौकरी नहीं दी जा सकती है। नीतीश कुमार ने स्वीकार कर लिया है कि वो एक साल में 10 लाख नौकरी नहीं देंगे। आपको लग रहा होगा कि ये हम कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं, ये बिहार के मुख्यमंत्री कह रहे हैं। और हम आपको सुनवाते हैं, सुनवाएंगे कि बिहार के मुख्यमंत्री नौकरी देने के नाम पर जो 10 लाख नौकरी की बात थी वो उससे कैसे मुकर रहे हैं और अब क्या कह रहे हैं, हम आपको आज सोमवार है, एक दिन पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समाधान यात्रा पर थे और उनसे सवाल पूछा गया कि 10 लाख नौकरी देने के वादे का, दावे का क्या हुआ, लोगों को नौकरी कब देंगे। हम आपको पहले सुनवाते हैं कि नीतीश कुमार ने इस सवाल का जवाब क्या दिया। आप सुनिए, एक एक शब्द, एक एक लाइन जो है, छोटा सा बयान है, गौर से सुनिएगा और आप उसके बाद आपको समझ में आएगा और या फिर हम समझाएंगे कि किस तरीके से नीतीश कुमार ने एक बार फिर से बिहार के नौजवानों, बिहार के युवाओं के साथ छल किया है। सुनिए नीतीश कुमार ने क्या कहा।
नौकरी की बड़ी डिमांड है सर, देख रहे हैं रोजगार लोग।
अरे वो तो ठीक ही है भाई, तो इतना तो हम लोग कर न रहे हैं। इसी साल ना हम लोग कर, कर दिए तय कि साहब हम लोग अगले तो कुछ समय में, कुछ साल में दे ही देंगे, 10 लाख तक का नौकरी करेंगे, कोशिश करेंगे।
सर यहाँ एक बड़ी आबादी
अट्ठाईस हजार तभी हाले में न कर दिया, तो इसीलिए कर रहे हैं।
विपक्ष विपक्ष सर नौकरी की बड़ी डिमांड है सर, देख रहे हैं रोजगार
साहब सर
अरे वो तो ठीक ही है भाई, तो इतना तो हम लोग कर न रहे हैं।
लोग।
इसी साल ना हम लोग कर, कर दिए तय कि साहब हम लोग अगले तो कुछ समय में, कुछ साल में दे ही देंगे, 10 लाख तक का नौकरी करेंगे, कोशिश करेंगे।
सर यहाँ एक बड़ी आबादी
अट्ठाईस हजार तभी हाले में न कर दिया, तो इसीलिए कर रहे हैं।
विपक्ष विपक्ष
साहब सर यहाँ पे एक बड़ी आबादी
तीन चार महीने।
नीतीश कुमार क्या कह रहे हैं? नीतीश कुमार कह रहे हैं कि इसी साल हमने कहा है कि हम नौकरी देंगे दस साल, 10 लाख। नीतीश कुमार ने इस साल तो कुछ कहा नहीं। नीतीश कुमार ने पिछले साल 15 अगस्त को कहा था और नीतीश कुमार अब ये कह रहे हैं कि आने वाले कुछ सालों में हम 10 लाख नौकरी देने की कोशिश करेंगे। एक साल के बाद भूल जाइए। बिहार की सत्ता में जो उनकी सबसे, जो सबसे बड़ी साझेदार पार्टी है rjd, और उसके नेता तेजस्वी प्रसाद यादव ने कहा था कि हम बिहार की सत्ता में जिस दिन आएंगे उस दिन 10 लाख नौकरी देंगे एक साल में, और पहले कलम से हम साइन करेंगे। साइन नहीं हुआ, लगातार सवाल उठ रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं कि भाई आपकी कलम खो गई है, टूट गई है, स्याही सूख गया है, कि कैबिनेट की बैठक नहीं हुई जिसमें आपने कहा था कि पहली कैबिनेट की बैठक में हम नौकरी देंगे। उसके बाद नीतीश कुमार की घोषणा की बात आई कि अब मुख्यमंत्री ने तो घोषणा कर दिया है। मुख्यमंत्री ने 15 अगस्त को जो घोषणा किया और आज जो कह रहे हैं, फिर से हम सुनवा देते हैं आपको, तसल्ली सुनिए, एक बार फिर से सुनिए कि नीतीश कुमार कह क्या रहे हैं।
नौकरी की बड़ी डिमांड है सर, देख रहे हैं रोजगार लोग।
अरे वो तो ठीक ही है भाई, तो इतना तो हम लोग कर न रहे हैं। इसी साल ना हम लोग कर, कर दिए तय कि साहब हम लोग अगले तो कुछ समय में, कुछ साल में दे ही देंगे, 10 लाख तक का नौकरी करेंगे, कोशिश करेंगे।
सर यहाँ एक बड़ी आबादी
अट्ठाईस हजार तभी हाले में न कर दिया, तो इसीलिए कर रहे हैं।
विपक्ष विपक्ष
साहब सर यहाँ।
नीतीश कुमार ये कह रहे हैं कि आने वाले कुछ सालों में, वो साल कितने साल होंगे ये नीतीश कुमार नहीं बता रहे हैं। वो पाँच साल होगा, दस साल होगा, ये नहीं बता रहे हैं। आने वाले कुछ सालों में दस लाख नौकरी देने का की कोशिश करेंगे, ये नीतीश कुमार कर रहे हैं। मतलब यह है कि अगर किसी के जेहन में ये बात आ रही होगी, हमारे जैसे लोगों के जेहन में ये बात नहीं आ रही, हम जानते हैं, हम आपको परिस्थिति बताएं कि बिहार सरकार चाहे कुछ भी कर ले, दस लाख नौकरी एक साल नहीं तीन साल में भी नहीं दे पाएगी। लेकिन जिनके जेहन में ये बात थी कि नीतीश कुमार और तेजस्वी प्रसाद यादव दस लाख नौकरी दे देंगे, वो नीतीश कुमार की बात को फिर से सुन लें। नीतीश कुमार ये भी कह रहे हैं कि हमने अब तक अट्ठाईस हजार नौकरी दे दी। हम आपको बता दें कि अट्ठाईस हजार नौकरियों जो देने की बात कर रहे हैं, उसमें से इक्कीस हजार नौकरी तो ऐसी है जिसकी सारी प्रक्रिया ये सरकार बनने से पहले पूरी हो चुकी थी। हम आपको ये बता रहे हैं कि उसमें लंबी चौड़ी तादाद वैसे लोगों की है जो उनको ठेके पर, अनुबंध पर बहाल किया गया है और दस हजार बारह हजार रुपये महीने पर उनको नौकरी पर रखा गया है। मतलब एक तरीके से कहे, जैसे स्वास्थ्य विभाग में नियुक्ति हुई बड़े पैमाने पर नर्सों की, ये नियुक्ति प्रक्रिया जुलाई में पूरी हो चुकी थी जब नीतीश कुमार और तेजस्वी प्रसाद यादव की सरकार नहीं थी, और इनको केंद्र सरकार के कार्यक्रम के तहत अनुबंध पर, ठेके पर रखा गया है और इनकी सैलरी दस हजार, साढ़े दस हजार, ग्यारह हजार रुपये पर मंथ है। ये सैलरी नहीं है, मानदेय है, कोई सुविधा नहीं अलावा इसके अलावा इसको भी नौकरी कर रहे हैं। और तब कह रहे हैं कि अट्ठाईस हजार नौकरी हमने तकरीबन छह महीने में दी है और दस लाख नौकरी देने का जो वादा है उसको आगे आने वाले चार पाँच सालों में, आगे आने वाले कुछ सालों में, चार पाँच उन्होंने नहीं कहा, कुछ सालों में उसको हम देने की कोशिश करेंगे। वो साल कितने होंगे इसको बताने को नीतीश कुमार तैयार नहीं है। लाभो लुबाब ये है कि नीतीश कुमार मुकर गए हैं एक साल में दस लाख नौकरी देने के वादे से, दावे से। अभी तक तो वो पॉलिटिकल कमिटमेंट से मुकरते आए हैं, कभी बीजेपी के साथ, कभी लालू यादव के साथ, कभी फिर बीजेपी के साथ, फिर तेजस्वी यादव के साथ, कभी करप्शन से समझौता नहीं तो कभी करप्शन के साथ। ये उनकी अपनी अदा है और इसके लिए वो पूरे देश में चर्चित है, विख्यात हैं। हम कुख्यात तो सब बोलेंगे नहीं, वो आप समझ सकते हैं कि राजनीति में उनकी छवि क्या हो गई है। लेकिन बिहार के नौजवानों के साथ बड़ा छल हो गया। और देखिए, आपके मन में कहीं डाउट होगा कि नीतीश कुमार जो है वो दस लाख रुपया दे देंगे, ये आप भ्रम में पड़ गए हो। हमारे मन में कोई डाउट नहीं। बिहार की जो मौजूदा अर्थव्यवस्था है उसमें कोई सरकार आ जाए, जो नीतीश कुमार ने जिस हालत में बिहार को पहुंचा दिया है, जिस जर्जर स्थिति में पहुंचा दिया है बिहार को, उस स्थिति के हम आपको कुछ पॉइंट सब कुछ पॉइंट आपको बताते हैं। वहां कोई सरकार आ जाए वो नौकरी नहीं दे सकती है 10 लाख। 10 लाख नौकरी देने और उसके वेतन का जो खर्च होगा, ये सरकार दिवालिया हो जाएगी उसका वेतन देने में। अभी आप जानते हैं कि बिहार की मौजूदा स्थिति क्या है। बिहार में एक साल में जो जीएसडीपी एक शब्द आता है, मतलब बिहार में कुल आर्थिक ट्रांजैक्शन जो पूरे बिहार में एक साल में जितना होता है ना जीएसडीपी, उसका लगभग 38 से 39 परसेंट जो वो लोन है, कर्ज है। हम देश में सबसे ज्यादा जर्जर आर्थिक स्थिति वाले राज्य हैं। हमारे यहां हालत यह है कि अभी जो आम बजट बना, अभी जो बजट अभी जो 2022-23 का चल रहा है, जो अभी समाप्त होगा इस मार्च में, उसमें दो लाख सैंतीस हजार करोड़ रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया। उसका सिर्फ 20 परसेंट, लगभग सैंतालीस हजार करोड़ रुपया ही बिहार सरकार अपने बूते इकट्ठा कर पाती है। ओनली 20 परसेंट। अस्सी परसेंट पैसा या तो केंद्र सरकार से मिलता है या बिहार सरकार को लोन लेना पड़ता है। यह बिहार की स्थिति है। बिहार सरकार जो है वो हर साल सोलह हजार करोड़ रुपया से ज्यादा लोन का ब्याज चुकाती है और जो बिहार सरकार की टो, टोटल आमदनी है लगभग सैंतालीस साढ़े सैंतालीस हजार करोड़ रुपया अपने बूते जो आमदनी है, उस उस आमदनी के बूते राज्य के मौजूदा कर्मचारियों को, उसके वन फोर्थ कर्मचारियों को भी वेतन देना संभव नहीं है। एक कर्ज में डूबे राज्य को, जिसके माथे पर हम हम बता दें जो कुल कर्ज है वो लगभग जो है वो हमारे पास जो कर्ज का डेटा है वो बताता है कि हर आदमी के माथे पर यहां लाखों रुपए का कर्ज कर्ज है। राज्य में जो खर्च होता है उसका हमने आपको बताया कि सैंतालीस साढ़े सैंतालीस हजार करोड़ रुपया सिर्फ जो है वो राज्य सरकार अपने बूते इकट्ठा कर पाती है, बाकी सारा पैसा केंद्र से आता है या फिर लोन लेना पड़ता है। अब जिस राज्य की आर्थिक व्यवस्था इस कदर जर्जर हो, जो देश में सबसे कम अपना रेवेन्यू परसेंटेज के हिसाब से देखें कि जो पूरा बजट उसका सबसे कम राजस्व अपने बूते इकट्ठ जो, जो, जो सरकार जो है वो इकट्ठा करती हो, वो सरकार नौकरी दे देगी।
नीतीश कुमार कहते थे ना, इसी 2020 के चुनाव में जब तेजस्वी प्रसाद यादव कहे थे कि हम 10 लाख नौकरी देंगे, तो नीतीश कुमार खुद कहते थे नकली नोट छापेगा, जेल से लाएगा पैसा, कहां से पैसा लाएगा नौकरी के लिए। तो अब उसकी कलई खुल रही है। हमने नीतीश कुमार का आपको बयान सुनवाया कि किस तरीके से नीतीश कुमार अब ये कह चुके हैं, अब ये कह रहे हैं कि आने वाले कुछ सालों में हम 10 लाख नौकरी देने की कोशिश करेंगे। और इसका अंदाजा तो आपको हो गया होगा, जो सातवें चरण की शिक्षक नियुक्ति की मांग कर रहे थे, जो बात कर रहे थे, जो पिछले साल से आपको जनवरी से देने का प्लान था, आपने देखा उसके लिए युवाओं पर कितनी सारी लाठियां चल गई। बिहार में शिक्षकों के पद लाखों लाख तक की तादाद में खाली पड़े हुए हैं, सारे रिपोर्ट में आ रहे हैं। सरकार ने कोई पहल की उन पर बहाली करने की? सरकार ने अब तक कोई पहल नहीं की। तेजस्वी यादव ने, जब आपको याद है होगा कि पटना के डाकबंगला चौराहा पर तिरंगा लेकर नौकरी के लिए, शिक्षक नियुक्ति के लिए जो प्रदर्शन कर रहे थे युवक, उन पर जब बर्बर तरीके से जब लाठीचार्ज हुआ था तो तेजस्वी यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि हम नौकरी की देखेंगे, हम उनकी बहाली की प्रक्रिया शुरू कराएंगे। उस वाक्य को भी लगभग पाँच महीने हो चुके हैं। आज तक आपने देखा कि कुछ कि किसी सातवें चरण के बहाली की कोई प्रक्रिया, कोई प्रारंभिक प्रक्रिया भी शुरू की गई हो। बिहार के शिक्षा मंत्री जब पूछा जाता है वो बोलते हैं जाके केंद्र सरकार से पूछिए, उसने इतने नौकरी देने का दावा किया था, हमसे क्यों पूछ रहे हैं। तो जनता के साथ छलावा है और नीतीश कुमार ने इसे स्वीकार कर लिया है। और आपको बता दें, ये बड़ी बात थी, लेकिन आपने बिहार के किसी अखबार में, किसी न्यूज़ चैनल में ये खबर नहीं देखी होगी। नीतीश कुमार कहते हैं कि मीडिया जो है हमारी बात नहीं दिखाता है, लेकिन मीडिया उनकी विफलताओं को ज़रूर छुपाती है। और हम आपको बताएंगे आगे भी कि मीडिया किस तरीके से नीतीश कुमार के सामने नतमस्तक है, ये आगे किसी दिन और बताएंगे। लेकिन आज ये बताने बैठे थे कि बिहार के युवाओं के साथ सबसे बड़ा धोखा हो चुका है। नौकरी रोजगार देने की बात जो कही जा रही थी वो छलावा है और इसे नीतीश कुमार ने खुद स्वीकार कर लिया है। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।